हेलो और वेलकम बाक टो दे नूबर्स कमेटी तो आज हम फिर से वापिस आ चुके और इस बार एक बहुत ही ट्रेंडी टॉपिक के ओपर यह वीडियो में लेके आ चुके हैं जो कि है वेलरंड मोबाइल वेलरंड आपको जहुर से पता होगा एक FPS टैक्टिकल शूटर गेम ह है एक FPS गेम है और बहुत ही चीज साथ है एडिक्तिव गेम तो है ही और बहुत ही बड़ा बेर बेस बनाया इस गेम ने साथी बहुत ही चीज़ें बाइटीश कैन्स हरेक्ट मे extある ब्लैक मारकेट आता रहता है बहुत सारी चीज़ आर चारीUप प the ऑन्स अच्छा गेम बहुत एक अच्छा अल्टर्नेटिव है आप बोल सकते है CSGO का, it's like a CSGO, but with some abilities and all. तो आप समझ सकते हो, कितना साधा exciting हो जाता है at that heat moments, और खासकर इसके CompiQ, बहुत ही जाधा exciting, साथ ही साथ, और बहुत ही साधा challenging भी है, और आप जितना जाधा इसमें grind करोगे, उतना जाधा आप level up करोगे, एक ऐसे stage तक आप पहुँच सकते हो, जहां से आप को पूरी दुनिया पहचान सके, जैसे कि आपको पता होगा, दूसरे tactical games भी है, जैसे CSGO में भी उसके खुद के ranks थे, और जो top ranks पे थे, उनको लोग easily ढून निकालते थे, कैसे ने जैसे करके, और same, इस चीज में भी यो same है, तो मैं बता देता हूं introduction, कि हम भी इस वीडियो में किस चीज के बारे में बात करने वाले है, जोब मैं पहले बताने है, बट यह मैंने topic wise जो divide किया हुआ है, वो चीजे में आपको थोड़ा clarify कर देता हूं, और यह Valorant क्या है, अगर आप लोगो यह नहीं पता, वो भी मैं आपको बता देता हूं, वैलरेंट एक tactical FPS game है, for the PC, currently, बट अभी जो यह leaks आये हैं, फिर से यह Valorant mobile की तरफ इशारा कर रहा है, और इसका एक better testing भी हुआ, उसके बारे में भी आगे हम बात करेंगे, बट जिनके लिए जिनको Valorant नहीं पता, आप ज़रू साब चाहिए तो Google भी कर सकता है, बट मैं आपको बता दू, Valorant is just an CS go, but with some abilities, और अगर आपने CS go भी नहीं केला है, तो आप नॉर्मल कोई भी FPS गेम, आपने mobile भी भी बहुत सारे FPS गेम साते हैं, जाएसे stand-off 2 and all, तो उसके जैसे यह गेम है, but with abilities, और abilities ही एक ऐसा standpoint है, जिसके वज़े से इसको एक अलग ही twist of turns मिलता है, तो जिसके वज़े से यह पूरी तरह से अलग हो जाता है, दूसरे tactical FPS से बोल सकते हो, because you don't just rely on your bullets and all, and aim and all, इस पे आप अपने abilities को कैसे use करते हैं, वो चीज़े भी matter करती है, और यह गेम एक 5v5 mode पे चलता है, इसमें यह deathmatch भी है, team deathmatch भी है, escalation mode, replication, compi, unrated, custom mode, बहुत सारे modes है, as in conclude दा से तो, बहुत ही a fun to play game है, but based on tactics and all, it's not easy to win, but if you win, you will enjoy it, and if you don't win, then also you will enjoy it, PlayStation होगा, but यह game में ऐसा exciting है, आपको हर एक mode पे आपको, मज़े जरूर आएंगे इस game में, मैं आपको section बता देता हूँ, कि इस video को मैंने कितने sections में डिवाइड किया, total हमने 5 sections में इस video को डिवाइड किया, पहला section होगा, better testing के बारे में, बुसरा section होगा, maps, कोई चेंज होने हैं की नहीं होएं, और तीसरा section होने वाला, characters or guns, इस video को बीच बीच में देखने को मिलेंगे, जो की इसके better testing से ही आएं, तो आप वो चीज भी देख सकते हैं, और साथी साथ अगर आपको clips के link चाहिए हो, तो आप comment करके बता सकते हैं, हम आपको या तो google drive का link, या फिर कोई और links के थूँ आपको वो link provide कर देंगे, सबसे पहले हम बात कर लेता है better testing के बारे में, better testing, just अभी कुछ दिनों पहले, अभी previous Thursday को, 28th September को हुआ था, और ये से एक closed beta testing थी, for the limited users, very much limited users, इनमें सिर्फ Chinese devices support थे, जिनमें से top devices आप बोल सकते हो, Redmi था, Poco था, IQ था, Vivo था, और ये जो beta testing था, वो भी सिर्फ Chinese players के था, और वो भी invite only था, इसका जो application था, आप डाउनेड़ कर सकते हो, but resources आप डाउनेड करने के लिए, आपको पहले तो Chinese VPN में जाना पड़ेगा, आपके पास invite होना चाहिए, तभी आप game खेल सकते हो, उसके अलावा कोई ज़्यादा chance नहीं है, तो हमारे पास वैसे application का भी link है, अगर आपको वो भी चेह, तो आप वो भी comment करके बता सकते हैं, और ये better testing जो हुआ, better testing इससे पहले भी हो चुका, actually 2021 में भी बहुत ज़्यादा hype up हुआ था, but I don't know why, दो साल तक ये चीज़े dead रही, और ये फिर से अभी वाप इस hype up हो रहा है, तो इसी लिए हमने वीडियो लेके आप सामने आये, कि आपको थोड़ी चीज़े clear out हो जाए, और ये 2023 के just 28 September को ही ये हुआ है, कुछ devices पे ही supported था, और mostly जैसे मैंने बोल दिया, सिर्फ Chinese companies, that too in China, और with limited device support, and with invite only, तो ये सब के लिए तो नहीं था, बहुत close beta testing था, अगर आपको beta testing के regarding, और भी कुछ leaks, या फिर कुछ भी चाहिए, आप वो भी comment करके बता सकते, हम थोड़े बहुत आर्टिकल के लिंक्स, या फिर जो अगर वीडियो के लिंक्स होगे, हम भी try करेंगे, यूट्योपे डाल सके, अगर possibility अगर हम नहीं डालते, तो maybe उसका कोई reason ही होगा, क्योंकि अगर आप लोग को पता हो, तो आजकल जो game के बारे में leaks वीडियो में है, कोई भी photos वीडियो को merge करना, थोड़ा problematic हो चुका है, YouTube पे strikes आ जाते हैं, या फिर कुछ भी और दूसरी problems भी हो सकते हैं, कोई नहीं आप थोड़ा सखीट कर लो, अगर हम ज़रू से try करेंग, इस वीडियो में हम add कर सकेंगें, तो दूसरा point अपना, maps, maps मैं आपको बता दू, मैंने पुद्ल में एक closely, इस बेटा देस्टिंग में, जितने वीडियो आएं, उन सब को देखा, कि मेरे को कुछ, एक चीज पता चली है, जो कि है, maps में सारे maps हमको देखने को नहीं मिलने हैं, आपको पता होगा, well run PC पे हमको around 10 maps को देखने को मिलते हैं, but as of now, जो well run में हैं, या तो यह से बेटा टेस्टिंग के बात हैं, या फिर initially भी हमको सिर्फ यही maps देखने को मिलेंगे, I don't know, but बेटा टेस्टिंग में अभी सिर्फ चार maps आपको देखने को मिलते हैं, Ascent, Heaven, Bind and Breeze, और यही चार maps most probably हो भी सकता है, यह release में भी आपको स्टार्टिंग में सिर्फ यह चार maps ही देखने को मिलेंगे, बागी के सारे maps दिरे दिरे यह लोग भी launch करें, या फिर हो सकता है, launch के टाइम तक ही हो जाए, बट अगर बेटा टेस्टिंग में को सिर्फ चार maps को टेस्ट किया जा रहे हैं, तो most probably यह होगा, कि बागी सारे maps दिरे दिरे टेस्ट करके launch किये जाएंगे, इसके अलब मैप्स में और कोई major change तो है नहीं, सेम मैप्स होने वाले हैं, सेम एज पीसी पट सारे maps की जगहें यहां पर हमको सिर्फ चार maps देखने को मिले हैं, तीसरा पॉइंट है character के बारे में, character आपको पता है इसमें वैल्टरंट के जो characters होते हैं, उनको agents बोल जाता है, वैल्टरंट के agents agents इसलिए बोल जाते हैं कि वैल्टरंट एक protocol जैसा बिल्ट के हैं और बोल सकते हैं आप story line type बिल्ट के है इसमें वैल्टरंट के सारे agents है अलग प्रोटकोल agents है और हर एक agent का particular ability है और उसमें भी हमको कोई खास changes देखने को नहीं मिलने वाले, gun mechanics में भी हमको कोई खास changes देखने को नहीं मिलने वाले, यह चीज़ है सेम रहने वाली है, as like map इसमें कोई खास change नहीं देखने को मिलने वाला है, हाँ, बट ऐसा नहीं होगा map की तरह कि इसमें agents कम देखने को मिलने गा, है इसलेक मैप से यहां पर ऐसा कोई चेंज वह निहीं होगा कि हमस्याइध को सफ चार मैप हाई जिस चार शेसी बाद मिलेगा है कुछ ही गन देखना सेलेक्षण हमको पॉरपर मिलेगा जो हमारे एजिंट होंगे वह बिसे इकलिस होंगे और जो गन mechanics भी same काम करेगी पिरस जो आप बोल सकते हो हर round के बाद जो cash in cash out जो भी इनका system है आप बोल सकते हो bonus round का जो आप earn करते हो वो सारी चीज़े आपको इसमें same रहने हो आप लोग भी बोल रहे हैं कि मैं इतना fast fast क्यों बात कर रहा हूं कि कि वीडियो मैं भी नहीं चाहता लंबा हो वीडियो जितना short में होगा उतना हमाले भी अच्छा और आपके लिए अच्छा ऐसा कोई ही नहीं अगर कोई detail मिस नहीं होगी जैसे और कोई detail आपको जैसे और कोई detail हमको देखने को मिलेंगे उसके लिए और नया वीडियो बना देंगे उसमें कोई problem नहीं हमको बट अब भी जितना हो सके हम एक वीडियो में एक लिमिटेड जितना details अभी आए है उस चीज को लंबा कीशने कोशिश नहीं करते हुए कि क्यों आदे गंटे कर वीडियो बन जाता है तो that's not easy for us to edit, upload, render and all or not good for interaction and all same for you आप लोग एक 30-minute का वीडियो नहीं देखना चाहोग चीज नहीं देखने को मिली यह चेंज गेंपे भी सेम होने वाला है हाँ एक चीज में एड होने वाली है वह जायरो आफकोर्स बीना जायरो के आप कोशिटो खेलना impossible सा हो जाएगा यह कोई एक वो नहीं है PC गेम एक PC गेम है बट आप PC पे नहीं खेल रहे हो तो जायरो सक आपको चाहिए ही चाहिए बीना जायरो सकोप के आपको खेलने में थोड़ा प्रोब्लम आएगा तो हाँ इसमें जायरो सकोप आने डाल है यह के लीक्स जो है उसमें अलड़ी यह चीज दिखाई गए और मैंने खुद नहीं यह चीज नोटिस किया है अगर पॉसिबल नेक्स पॉइंट है अब ना रिलीज़ डेट को लेकर जयाँ रिलीज़ डेट की बात है तो रिलीज़ डेट का सबसे आप बोल सकता हो अ मैं कोई नहीं बता सकता क्योंकि रिलीज़ डेट के बारे में एक चीज अभी थोड़े टाइम पहले ही अलाइव हुआ है और अब बोल से तो कि I don't know ऐसा में भी कोवीड के वज़िस हुआ हो राइट के पास फंड के वज़िस हुआ हो बाट इसा फंड का इशू होना नीची राइट के पास राइट के पास बहुत अच्छा कासा फंड है और में भी अब बोल से तो रिलीज एट में भी नेक्स्ट यह रिलीज हो जाए I'm not sure I'm not guaranteeing it but there's a possibility यह अगले साल रिलीज हो जाए क्योंकि 2021 में जैसे 2020 में पॉपिलर हो गया था गल्टन 2021 में लोगन डेवलप्मेंट चालू कर दिया था उस ताम पे भी टेस्टिंग होई थी but I don't know दो साल क्या हुआ फिर उसके बाद आपीस अभी आपीस टेस्टिंग चालू है जैसे में बता है 2021 सेप्टेंबर को भी एक क्लोस बेटा टेस्टिंग थी मेभी उससे पहले भी टेस्टिंग हो रही हो I am not aware of that बट अगर टेस्टिंग हो रही है इसका मतलब गेम इस क्लोस और मेभी ऑफिशल है अनॉंस्मेंटा भी हम रेट कर लेता है but I think so if the game will release next year probably और गेम तो जैसा मैंने बता दिया सारी चीज़े सेम रहने आ लिए हम एक चीज़ है वो है cross platform वो इस game में होगा की नहीं होगा I am not sure अगर cross platform होगा तो PC gamers के लिए एक upper hand होगा mobile gamers के लिए आप बोल सके it would be a great problem because PC पे को snipe करना और mobile पे snipe करना same with PC पे AR run करना आपको finger tap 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 करना और यहां पे mouse पे finger tap करना बहुत ज्यादा difference आ जाता है let's see cross platform आता है कि नहीं आता but hopes हो कि नहीं आए तो ज्यादा बेटर रहेगा जैसा मैं बहुत without further ado यह इस video को conclude कर लेता है तो इस video में वैसे पहली बात में conclusion यहीं बताना चाहूंगा कि इस video में जो भी मैंने चीज़े बोली है वह not 100% sure कि वैसा ही होने वाला same UI जो मैं आपको दिखाऊंगा वह close beta testing का वह real में भी वही निकल गया हाँ close beta testing में वही UI है और UI में और भी improvements हो सकते हैं अभी बहुत जादा clumsy UI देखने को मिल रहा है UI आप बोल सकते हो आपको ऐसा कुछ खास देखने में नहीं लगेगा बट जब यह final release होगा या फिर teaser आएगा trailer आएगा कुछ तो आए गई तब बहुत ज्यादा changes हो हो सकते हैं हाँ और फास का release date, release date के बारे में मैं गलत हो सकता हूँ क्योंकि already 2 साल इन लोग ने wait कर लिया तो I am not sure कि यह लोग अगले साल भी release करें बट अगर इन लोग ने better testing फिर से चालू किये तो मैं भी इस साल के लिए लोग release कर सकता हूँ मैं आपको यही चीज़े बताना चाहता था और जो भी मैंने बता दिया कि जो भी आर्टिकल के लिंक्स होंगे प्लस जो भी images वीडियो जो supported devices था उनका एक वीडियो में आपको मैं बता दूँगा कौन से supported devices थे वो सारी चीज़े मैं इस वीडियो में add कर दूँगा प्लाइ करूँगा का add करने का मैं बोल नहीं सकता guarantee because these are not allowed में भी कुछ गेम्स जैसे rockstar गेम्स वो allowed नहीं करते हैं अपने leaks में footages एंड वीडियो को add करना अगर ride भी same करता है तो मैं यह वीडियो में यह माई यह वीडियो में वीडियो में वीडियो में वीडियो एड नहीं अगर आप दूसरे किसी games में भी interested हो जैसे कि story mode और अगर आप किसी और दूसरे games में भी interested हो जैसे for example story modes and all जैसे में अभी बात किया था rockstar games के बारे में तो अगर आपको rockstar game की gta 6 के बारे में देखना है तो आपको यहाँ पे icard में आपको link मिल दियाएगा या फिर आप video के link मिल जागा वहाँ से redirect हो सकते मिलते हैं next video में till then see you tata bye bye